YouTube channel iLawTalks पर आप सभी का स्वागत है। मैं डॉक्टर इरशाद खानम। आज हम अंतर्राष्ट्रीय विधि के अंतर्गत वस्तुनिष्ठ प्रश्न को देखेंगे, जो कि UPSC, SSC, state service, NDA, CDS, railway और अभी जो LL.B की एग्ज़ाम होने वाली है, जिसमें कि वस्तुनिष्ठ टाइप के क्वेश्चन पूछने वाले हैं, उनसे संबंधित है। तो आज का हमारा वीडियो सभी कंपटीशन एग्ज़ाम के साथ साथ LL.B के स्टूडेंट्स के लिए भी महत्वपूर्ण है। इस वीडियो को देखने से पहले अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि लेटेस्ट अपडेट आप लोगों तक पहुंचती रहे। अंतर्राष्ट्रीय संगठन से संबंधित सामान्य ज्ञान प्रश्नोत्तरी में 10 वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का संकलन किया गया है आज के इस वीडियो में, जिन्हें विषय की प्रासंगिकता और परीक्षा के दृष्टिकोण से बनाया गया है। ये वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो आपके हैं UPSC, SSC, state service, NDA, CDS और रेलवे जैसी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे छात्रों के लिए बहुत ही उपयोगी है। साथ ही साथ LL.B के स्टूडेंट्स के लिए भी ये उपयोगी है। पहला क्वेश्चन अंतर्राष्ट्रीय विधि का हम देखते हैं। संयुक्त राष्ट्र चार्टर के किस चार्टर में यह कहा गया है महासभा संगठन के खर्च और बजट को मंजूरी देगी और सदस्यों के विभाजन को महासभा द्वारा विभाजित किया जाएगा। जो संयुक्त राष्ट्र चार्टर है उसके किस चार्टर में यानी कि किस अनुच्छेद में ये बात कही गई है कि जो महासभा है वह संगठन के खर्च और बजट को मंजूरी देगी और साथ ही साथ सदस्यों के विभाजन को भी महासभा द्वारा विभाजित किया जाएगा। तो ये किस अनुच्छेद में कहा गया है, हम इसके ऑप्शन देखते हैं। अनुच्छेद 17, अनुच्छेद 18, अनुच्छेद 19 और अनुच्छेद 20। तो हमारा सही आंसर है आंसर ए, अनुच्छेद 17। अब हम इसका दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन संयुक्त राष्ट्र का वैध बल है? संयुक्त राष्ट्र शांति सेना, संयुक्त राष्ट्र के प्रभावी बल, संयुक्त राष्ट्र के आपातकालीन बल या फिर संयुक्त राष्ट्र टास्क फोर्स। तो इसका सही जवाब है संयुक्त राष्ट्र के आपातकालीन बल।
तीसरे क्वेश्चन की हम बात करें तो उस देश या देशों का नाम जहाँ संयुक्त राष्ट्र ने आपातकालीन सुरक्षा बलों को भेजा। कहाँ भेजा था संयुक्त राष्ट्र ने आपातकालीन सुरक्षा बलों को? जवाब देखिए, भारत, मिस्र में, कांगो में या फिर ए और सी, यानी कि मिस्र यानी कि भारत और कांगो दोनों में। तो हमारा सही आंसर है डी, भारत और कांगो। आपातकालीन सुरक्षा बलों को संयुक्त राष्ट्र संघ ने भारत और कांगो में भेजा था। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी समिति संयुक्त राष्ट्र महासभा से संबंधित है? कौन सी ऐसी समिति है जो कि संयुक्त राष्ट्र महासभा से संबंधित है? तो पहला हमारा जवाब है मुख्य समितियाँ, प्रक्रियात्मक समितियाँ, और दूसरा स्थायी समितियाँ, तीसरा तदर्थ समितियाँ, चौथा उपरोक्त सभी। तो हमारा सही आंसर है आंसर डी, उपरोक्त सभी, यानी कि मुख्य समितियाँ, प्रक्रियात्मक समितियाँ, स्थायी समितियाँ, तदर्थ समितियाँ, और ये सारी जितनी भी समितियाँ हैं ये सब संयुक्त राष्ट्र महासभा से संबंधित समितियाँ हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन संयुक्त राष्ट्र महासभा की समितियाँ हैं? राजनीतिक और सुरक्षा समिति, आर्थिक और वित्तीय, दो सामाजिक मानवीय और सांस्कृतिक समिति, ट्रस्टीशिप समिति, और तीन प्रशासनिक और बजट समिति, कानूनी समिति, और डी हमारा है उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी जो हैं वो संयुक्त राष्ट्र महासभा की समितियाँ हैं। कौन कौन सी? राजनीतिक और सुरक्षा समिति, आर्थिक और वित्तीय, सामाजिक मानवीय और सांस्कृतिक समिति, ट्रस्टशिप समिति, प्रशासनिक और बजट समिति, कानूनी समिति। ये सभी समितियाँ जो हैं वो महासभा की समितियाँ। किस वर्ष संयुक्त राष्ट्र संघ ने अंतर्राष्ट्रीय विधि आयोग का प्रस्ताव किया था? उन्नीस सौ सैंतालीस, बी 1948, सी 1946 और डी उन्नीस सौ उननबे। तो सही आंसर हमारा है उन्नीस सौ सैंतालीस। उन्नीस सौ सैंतालीस में ही संयुक्त राष्ट्र संघ ने अंतर्राष्ट्रीय विधि आयोग का प्रस्ताव पारित किया था। सातवां हमारा क्वेश्चन है, किस वर्ष संयुक्त राष्ट्र ने संयुक्त राष्ट्र प्रशिक्षण और अनुसंधान संस्थान की स्थापना के लिए प्रस्ताव पारित किया है? उन्नीस सौ उनसत्तर, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ सड़सठ।
उन्नीस सौ अड़सठ। तो सही आंसर हमारा आंसर बी है 1948। 1948 में संयुक्त राष्ट्र संघ ने संयुक्त राष्ट्र प्रशिक्षण और अनुसंधान संस्थान की स्थापना के लिए प्रस्ताव को पारित किया था। अगला क्वेश्चन हमारा, संयुक्त राष्ट्र की कौन सी संस्था ने यह निर्णय लिया कि संयुक्त राष्ट्र का प्रशासनिक न्यायाधिकरण संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देशों के लिए बाध्यकारी होगा? आंसर देखते हैं हमारे, सुरक्षा परिषद, बी सुरक्षा की समिति, सी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय और डी इनमें से कोई भी नहीं। तो हमारा आंसर होगा सी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय एक ऐसा न्यायालय, मतलब एक ऐसी संस्था हम कह लें जिसे संयुक्त राष्ट्र ने प्रशासनिक न्यायाधिकरण संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देशों के लिए बाध्यकारी कर दिया था। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, निम्न में से किस वर्ष संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन की स्थापना की गई थी? आंसर देखते हैं, उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ अड़सठ या फिर उन्नीस सौ चौंसठ। तो सही जवाब हमारा है डी उन्नीस सौ चौंसठ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस वर्ष संयुक्त राष्ट्र महासभा ने शांति के संकल्प के लिए एकता का प्रस्ताव पारित किया था? चार नवंबर उन्नीस सौ पचास, चार नवंबर उन्नीस सौ पचास, आठ मार्च उन्नीस सौ पचास, तीन नवंबर उन्नीस सौ पचास या दस नवंबर उन्नीस सौ पचास। तो सही आंसर हमारा है सी तीन नवंबर उन्नीस सौ पचास। तो दोस्तों, ये हमारा अंतर्राष्ट्रीय विधि से संबंधित वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का वीडियो था और iLawTalks चैनल ये आशा करता है कि आपको ये वीडियो पसंद आ रहे होंगे। अगर वीडियो आपके लिए उपयोगी हैं, आपको पसंद आते हैं तो आप लाइक करिए, कमेंट्स करके हमें बताइए और साथ ही साथ इसको अधिक से अधिक शेयर करिए। मिलते हैं बहुत ही जल्द अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।